हेलो, नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप? आशा करता हूँ आप सभी कुशल होंगे। तो मैं आज आपके लिए एक नई रिक्रूटमेंट लेकर आया हूँ जो निकली है हिमाचल प्रदेश के मंडी जिला से, और ये रिक्रूटमेंट IIT mandi की है जो ऑल इंडिया कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। तो मैं आज आपको क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया जो क्या रहने वाला है इन पोस्ट के लिए, जैसे जूनियर टेक्निकल सुपरिटेंडेंट के लिए, जूनियर टेक्निकल सुपरिटेंडेंट और जूनियर सुपरिटेंडेंट के लिए और जूनियर सुपरिटेंडेंट राजभाषा के लिए, उनके क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया मैं आपको डिस्कस करूंगा। तो ये पहला रहने वाला है जूनियर टेक्निकल सुपरिटेंडेंट का। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें और अपने दोस्तों के साथ अधिक से अधिक शेयर करें ताकि वे भी इसका लाभ उठा सकें। तो पहला रहने वाला है आपका junior technical superintendent, first class bachelor honours. अगर आप फर्स्ट क्लास सिक्सटी अबव सिक्सटी परसेंट हैं यदि आपके और आप ऑनर्स हैं इन बैचलर इंजीनियरिंग में, जिसमें आपके पास किसी रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी या इंस्टीट्यूट में मिनिमम फाइव इयर्स का एक्सपीरियंस हो, और यदि आप first class diploma in engineering, अगर आपने कंप्यूटर, इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल या ऑफिस या ऑटोमेशन का डिप्लोमा किया है with first class above sixty percent, तो विद एक्सेलेंस, अगर आपका एकेडमिक रिकॉर्ड ठीक है, अच्छे एकेडमिक रिकॉर्ड के साथ विद मिनिमम पाँच ईयर का एक्सपीरियंस होना ही चाहिए। और यदि आप पोस्ट ग्रेजुएट हैं इन साइंस, जिसमें आपके पास दो साल का एक्सपीरियंस हो, इन बैचलर इंजीनियरिंग की हो और बीटेक की हो, computer and electrical mechanical office या ऑटोमेशन में यदि आपने ग्रेजुएशन की है विद दो साल का एक्सपीरियंस है आपके पास, तो आप इसके लिए एलिजिबल होंगे। और इसमें आपकी क्राइटेरिया ये है कि आपके पास एक साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। और यदि आपके पास वर्क एक्सपीरियंस सात साल का एक्सपीरियंस है इन किसी भी फील्ड में जिसमें आप जिसमें आपने अपनी ग्रेजुएशन की है, तो आप इसके लिए पात्र होंगे। जैसे उदाहरण के लिए मेंटेनेंस ऑफ साइंटिफिक इक्विपमेंट, यदि आपने मेंटेनेंस ऑफ साइंटिफिक इक्विपमेंट में की है अपनी ग्रेजुएशन, या आपने वर्क एक्सपीरियंस लिया है, सिस्टम एडमिनिस्ट्रेशन में लिया है, सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट में लिया है, फैब्रिकेशन ये में लिया है, तो आप या सपोर्ट सपोर्ट टू रिसर्च में किया है, तो आप इसके लिए पात्र होंगे। और प्रेफरेंस उन उन लोगों को दी जाएगी जिन्होंने chemistry, physics, material science and electrical and electronics की हुई हो।
ये उनके लिए है। और अगर इसके अलावा क्राइटेरिया की बात की जाए तो all the works associated with the operations, maintenance, manage the instruments and also the administrative work at AMRC office. The candidate should uh, expertise the operating either of the instruments minimum three. इसमें आपके पास तीन साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। और ये आपको बताया गया है कि आपके पास किस किस फील्ड में आपने काम किया हो तो आप इसके लिए पात्र होंगे। Advanced material research centre AMRC। और अगली जूनियर टेक्निकल सुपरिटेंडेंट की क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया की बात करें, जो एसेंशियल डॉक्यूमेंट्स या एसेंशियल क्राइटेरिया जो कहा जाए तो ये है आपका फर्स्ट क्लास। अगर आपने बैचलर डिग्री में फर्स्ट क्लास साइंस में की है तो आपने ऑनर किया है यदि किसी सब्जेक्ट में जो साइंस से रिलेटेड हो और जिसमें आपके पास पाँच साल का मिनिमम एक्सपीरियंस हो तो आपके इसके लिए एलिजिबल होंगे। और यदि आपके पास first class diploma in engineering, आपने किसी इंजीनियरिंग में डिप्लोमा किया है जैसे कंप्यूटर, इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल, ऑफिस और ऑटोमेशन का, तो आप इसके लिए एलिजिबल होंगे। क्राइटेरिया आपके पास पाँच साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। और यदि आपके पास पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री है साइंस में जिसमें आपके पास दो साल का एक्सपीरियंस है और आपने बीई बैचलर ऑफ इंजीनियरिंग या बीटेक बैचलर ऑफ टेक्नोलॉजी की है इन फील्ड्स में जैसे computer, electrical, mechanical, office and automation में किसी रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी से जिसमें आपके पास एक साल का एक्सपीरियंस हो तो आप इसके लिए एलिजिबल होंगे। चौथी रिक्रूटमेंट की बात की जाए तो ये जूनियर सुपरिटेंडेंट की रहने वाली है, जिसमें एससी के लिए एक वैकेंसी है, ओबीसी के लिए दो वैकेंसी है, ईडब्ल्यूएस के लिए एक वैकेंसी और अनरिजर्व कैटेगरी के लिए अर्थात जनरल के लिए दो वैकेंसी है। ये ग्रुप बी की जॉब है। और इसमें आपके पास सबसे पहला क्राइटेरिया है कि आप बैचलर डिग्री किसी भी यूनिवर्सिटी से आपके पास डिग्री होनी चाहिए जिसमें आपके पास मिनिमम क्वालिफिकेशन मिनिमम परसेंटेज 55% मार्क्स होने चाहिए और आठ साल का वर्क एक्सपीरियंस होना चाहिए। और यदि आपके पास मास्टर डिग्री है जिसमें आपने पचपन परसेंट मिनिमम क्राइटेरिया से क्वालिफाई किया है और पाँच साल का एक्सपीरियंस है तो आप इसके लिए एलिजिबल होंगे। यदि और यदि आपके पास प्रोसीजर्स ऑफिस के प्रोसीजर्स का एक्सपीरियंस है, नॉलेज है, कंप्यूटर ऑफिस एप्लीकेशन की नॉलेज है, या आपने किसी इंस्टीट्यूट में या गवर्नमेंट सेंट्रल में अगर आपने किसी प्रकार की सेवा दी हो तो आप इसके लिए एलिजिबल होंगे। या आपने एस्टेट मैनेजमेंट की हो, हॉस्पिटैलिटी की हो, स्टूडेंट अफेयर्स किए हो, तो आप इसके लिए एलिजिबल होंगे। और अगले पांचवी जॉब की बात करें तो ये जूनियर सुपरिटेंडेंट राजभाषा के लिए है, जिसमें अनरिजर्व कैटेगरी के लिए एक पोस्ट निकल के आई है और ये ग्रुप बी की जॉब है। और इसमें एसेंशियल क्राइटेरिया जो रहने वाला है, आपने यदि मास्टर डिग्री हिंदी में की है किसी भी रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी या इंस्टीट्यूट से, या इंग्लिश में किया हो किसी भी इंस्टीट्यूट या यूनिवर्सिटी से, मिनिमम जिसमें आपने ग्रेजुएशन में मिनिमम 55% प्राप्त किए हो और एक साल का वर्क एक्सपीरियंस हो इन ट्रांसलेशन, और इसका ग्रेड पे जो रहने वाला है वो 2800 रहने वाला है। 2800 मिलेगा आपको लेवल 5 में या इसके बराबर जो रहने वाला है। और यदि इसके अलावा क्राइटेरिया की बात की जाए तो इसमें बताया गया है कि आप यदि हिंदी में आपने डिग्री की है, ग्रेजुएशन की है किसी भी रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी से, सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त यूनिवर्सिटी से या इंस्टीट्यूट से, ये जिसमें आपने इंग्लिश में की हो या इंग्लिश में ऑनर की हो या तो हिंदी में की हो, तो आप इसके लिए एलिजिबल होंगे। और इसमें आपके आपके ग्रेजुएशन में पचपन पचपन परसेंट नंबर होने चाहिए और तीन साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए इन ट्रांसलेशन में। और इसका ग्रेड पे जो आपका लेवल फाइव पे, हिंदी वालों का लेवल फाइव पे अट्ठाईस सौ रहने वाला है। और इसके अलावा क्राइटेरिया की बात की जाए तो इसमें बताया गया है कि यदि आप जूनियर इंजीनियर सिविल इंजीनियरिंग के लिए अप्लाई करते हैं तो इसमें ओबीसी के लिए एक सीट है, एक पोस्ट निकल के आई है, या अनरिजर्व्ड कैटेगरी के लिए जनरल के लिए दो निकल के आई है, ग्रुप बी की जॉब है। और बैचलर डिग्री, यदि आपके पास सिविल इंजीनियरिंग में डिग्री है और एक साल का वर्क एक्सपीरियंस है तो आप इसके लिए एलिजिबल होंगे। और यदि आपके पास तीन साल का तीन साल का डिप्लोमा है सिविल इंजीनियरिंग में और आपके पास तीन साल का वर्क फील्ड एक्सपीरियंस है तो आप इसके लिए एलिजिबल होंगे। और इसमें यदि आप डिप्लोमा से ट्राई से आवेदन कर रहे हैं तो आपको कंप्यूटर एप्लीकेशन की नॉलेज होनी चाहिए। और इसमें इसके अलावा बताया गया है कि आपके पास जो एक्सपीरियंस होना चाहिए वो हिली एरियाज़ का होना चाहिए, जो आप आपने हिल हिल एरियाज़ में काम किया हो, जैसे शिमला रोहडू में। और यदि आपको और इसके अलावा आपको बिल्डिंग्स वर्क्स का की कंस्ट्रक्शन का एक्सपीरियंस होना चाहिए और maintenance work of building, water supply या एसटीपी का वर्क एक्सपीरियंस होना चाहिए।
और अगर सातवीं की बात, सातवीं पोस्ट की बात की जाए तो ये है जूनियर लेबोरेटरी असिस्टेंट टेक्निकल के लिए ये पोस्ट निकल के आई है iit mandi में। तो एससी के लिए दो पोस्ट हैं इसमें, एसटी के लिए एक पोस्ट निकल के आई है, ओबीसी के लिए पाँच, ईडब्ल्यूएस के लिए दो और अनरिजर्व कैटेगरी के लिए चार पोस्ट निकल के आई है। ग्रुप सी की की जॉब है। और इसमें एसेंशियल क्राइटेरिया की बात की जाए तो इसमें बताया गया है कि आपके पास किसी इंजीनियरिंग में कंप्यूटर इंजीनियरिंग, इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रॉनिक्स में तीन साल का डिप्लोमा होना चाहिए किसी रिकॉग्नाइज्ड पॉलिटेक्निक इंस्टीट्यूट से। और यदि आपके पास बीएससी डिग्री जिसमें मिनिमम मार्क्स 55% हैं, किसी रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी से आपने बीएससी की है और तो आप इसके लिए एलिजिबल होंगे। पर बेशर्त आपको इसमें दो साल का वर्क एक्सपीरियंस मांगा गया है और इसमें आपको कंप्यूटर ऑफिस की एप्लीकेशन की नॉलेज होनी आवश्यक है। और इसके अलावा बात की जाए तो इसमें बताया गया है कि at least one year experience in managing a relevant computer, आपको कंप्यूटर इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक्स लैब का एक साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए विद रेप्यूटेड एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन से। और इसके अलावा बात की जाए तो आप अगर आपके पास engineering discipline biotechnology, bio engineering, bio instrumentation में यदि आपके पास डिप्लोमा है ऑफ तीन साल का तीन साल का डिप्लोमा है तो आप इसके लिए एलिजिबल होंगे। और यदि आपने बैचलर इन डिग्री, यदि आपने सिर्फ ग्रेजुएशन की है और किसी रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी से जिसमें आपकी नंबर, आपके मार्क्स 55% हैं या इससे अधिक हैं और आपके पास दो साल का वर्क एक्सपीरियंस है और आपके पास कंप्यूटर ऑफिस की एप्लीकेशंस की नॉलेज है तो आप इसके लिए एलिजिबल होंगे। और यदि आप उन उन लोगों को इसमें प्रेफरेंस दी जाएगी जिनके पास एक्सपीरियंस होगा, जैसे कि operations of instruments such as electrophoresis apparatus, centrifuge, cycler, autoclave etcetera etcetera. और अगले क्राइटेरिया की बात की जाए तो इसमें बताया गया है कि आपके पास डिप्लोमा होना चाहिए engineering discipline in mechanical production, civil construction, और तीन साल का डिप्लोमा होना चाहिए और दो साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए, ऑन फील्ड एक्सपीरियंस होना चाहिए आपका, और कंप्यूटर ऑफिस एप्लीकेशन की नॉलेज होना आवश्यक है। और वर्क एक्सपीरियंस इन लैब, यदि आपके पास work experience in lab with equivalent, अगर आपके पास सिविल इंजीनियरिंग और मैकेनिकल इंजीनियरिंग का लैबोरेटरीज का वर्क एक्सपीरियंस है तो आप इसके लिए एलिजिबल होंगे, आप पात्र होंगे इन पोस्ट के लिए। और यदि आपके पास डिप्लोमा इन इंजीनियरिंग, आपके पास कंप्यूटर इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल का तीन साल का डिप्लोमा है तो आप इसके लिए एलिजिबल होंगे। और बीएससी डिग्री, यदि आपके मिनिमम 55% मार्क्स हैं किसी भी बीएससी में और दो साल का वर्क एक्सपीरियंस है आपके पास और नॉलेज कंप्यूटर ऑफिस एप्लीकेशन की नॉलेज है तो आप इसके लिए एलिजिबल होंगे। और उन लोगों को इसमें प्रेफरेंस दी जाएगी जिन्होंने अपने ग्रेजुएशन में subject chemistry, physics, material science और इलेक्ट्रिकल और इलेक्ट्रॉनिक्स बैकग्राउंड में किए हो। और इसमें बताया गया है कि ये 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 लिस्ट दी गई है कि इनमें आपका वर्क एक्सपीरियंस होना आवश्यक है या इनमें से किसी एक का भी है तो आप इसके लिए एलिजिबल होंगे। और अगली पोस्ट की बात की जाए तो ये है जूनियर लेबोरेटरी असिस्टेंट टेक्निकल के लिए, जिसमें एसेंशियल क्राइटेरिया रहने वाला है आपका diploma in relevant engineering discipline. आपके पास electrical, electronics, instrumental, electrical, mechanical का तीन साल का विद रिकॉग्नाइज्ड पॉलिटेक्निक इंस्टीट्यूट से आपके पास डिप्लोमा होना चाहिए। और यदि आपने बीएससी की है तो आपके मिनिमम 55% होना आवश्यक है। मास्टर डिग्री में यदि आपके पास मास्टर डिग्री है तो आपका 60% मार्क्स होना विद पॉलिटेक्निक इंस्टीट्यूट या यूनिवर्सिटी से आवश्यक है। दो साल का वर्क एक्सपीरियंस इसमें मांगा गया है और कंप्यूटर ऑफिस एप्लीकेशंस की नॉलेज होना आवश्यक है। इसमें कहा गया है कि यदि आपके पास तीन साल का डिप्लोमा होल्डर का या छः साल का BSc degree holders in operation and maintenance of clean room का यदि आपके पास किसी प्रकार का एक्सपीरियंस है तो आप इसके लिए एलिजिबल होंगे। और अगले क्राइटेरिया की बात की जाए तो इसी में बताया गया है कि डिप्लोमा आगे यदि आपके पास कंप्यूटर इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल का तीन साल का डिप्लोमा है किसी भी इंस्टीट्यूट ऑफ पॉलिटेक्निक से तो आप इसके लिए एलिजिबल होंगे। यदि आप के पास बीएससी है, बीएससी की हुई है तो जिसमें पचपन मार्क्स हैं आपके या इससे अधिक हैं और दो साल का वर्क एक्सपीरियंस है और कंप्यूटर नॉलेज है तो आप इसके लिए एलिजिबल होंगे। और अगली अगली पोस्ट की बात की जाए तो ये क्राइटेरिया आपका जूनियर असिस्टेंट जिसमें एसटी के लिए दो दो पोस्ट हैं, ओबीसी के लिए चार पोस्ट हैं, ईडब्ल्यूएस के लिए दो पोस्ट हैं और अनरिजर्व कैटेगरी के लिए चार पोस्ट निकल के आई हैं। ग्रुप सी की जॉब है। और इसमें एसेंशियल क्राइटेरिया जो बताया गया है उसमें बैचलर डिग्री, यदि आपने बैचलर ऑफ इंजीनियरिंग की है, आप बैचलर हैं साइंस में और जिसमें आपके पास पचपन परसेंट मार्क्स हैं और कंप्यूटर एप्लीकेशन नॉलेज है विद वर्क एक्सपीरियंस आपके पास एक साल का है तो आप इसके लिए पात्र होंगे। यदि आपके पास मास्टर डिग्री है जिसमें आपके पास मिनिमम 55% है और कंप्यूटर नॉलेज है तो आप इसके लिए एब्सोल्युटली एलिजिबल होंगे। और experience in handling establishment में लीगल परचेज और import accounts audit hospitality etcetera, यदि आपके पास इन इनमें से किसी प्रकार का वर्क एक्सपीरियंस है तो आप इस, इसके लिए एलिजिबल होंगे। और ये आपके लिए जनरल कंडीशंस बताई गई हैं कि कौन-कौन इसके लिए एलिजिबल कर सक, हो सकते हैं। ये जस्ट आपके लिए एक ओवरव्यू है, आप इसको पढ़ लें। जो मेन बातें थी जो वो मैंने आपको बता दी और ये आप स्वयं पढ़ सकते हैं। इसमें बताया गया है कि इसकी आपको ड्राफ्ट कैसे कैसे करना है, कहाँ भेजना है।
तो आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। Hope you like, please share करें और सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को। धन्यवाद।